Hello friend, good morning. Welcome to YouTube channel construction management. Friend, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि 2023 में सब कंट्रैक्टर ठेकेदार स्लैब का सेटरिंग करने में पर स्क्वायर फीट क्या रेट लेते हैं, इसके बारे में कुछ डिटेल देंगे। जो कुछ भी डिटेल होगा परफेक्ट होगा। जो स्लैब में सेंटरिंग वर्क ठेकेदार करते हैं। अगर आप भी अपना घर बनवाना चाहते हैं तो इसमें प्लाईवुड, बल्ला, बांस, बम्बू ये सब सेटरिंग नहीं खरीद पाते हैं, इसलिए आदमी चाहता है कि कोई सब कंट्रैक्टर मिले, कोई ठेकेदार मिले, उससे कंट्रैक्ट करके और अपना काम निकालें। तो आसान तरीका है, लोग ढूंढ लेते हैं ठेकेदार को, जिसमें ठेकेदार बात करता है पर स्क्वायर फीट में क्या रेट लेगा, Shuttering में कौन कौन सा मटेरियल लगता है, प्लाईवुड, बम्बू और बल्ला वगैरह के क्या रेट लेता है पर स्क्वायर फीट में, इसी के बारे में कुछ जानकारी देंगे। प्लीज़ आप सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है, निवेदन है कि वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिएगा, तभी कुछ नॉलेज हासिल होगा कि 2023 में सब कंट्रैक्टर ठेकेदार क्या रेट लेते हैं पर स्क्वायर फीट का और कौन-कौन सा सामान अपने पास से देते हैं। उसके बाद वो पर स्क्वायर फीट में उसका रेट होता है। बात हम करेंगे पहले कि वर्कर ठेकेदार का होगा, बल्ली बल्ला जो भी है, सेंटरिंग का पूरा सामान, प्लाईवुड, वर्कर, हैंड साव मतलब आरी जो काटने वाला होता है प्लाई को, सब कुछ उसका होता है। प्रोजेक्ट पर ले आकर के सामान रखना, फिर सेटरिंग ख़त्म होने के बाद से डिससेटरिंग करने के बाद पूरा सामान ले कर के जाना और अपने मटेरियल का सुरक्षा करना कि उसका कोई मटेरियल डैमेज ना हो और प्रॉपर तरीके से काम को ख़त्म करके अपना सामान ले जाते हैं। उसमें ठेकेदार प्रोवाइड करता है प्लाईवुड, बल्ली, बम्बू और वर्कर। सिर्फ सेटरिंग के बारे में हम बात करेंगे। वैसे तो स्टील बांधने का भी उसमें इंक्लूड होता है, लेबर कॉस्ट भी, कंक्रीट वगैरह कास्टिंग करने का भी लेबर कॉस्ट होता है, लेकिन उसको छोड़ करके हम बात करेंगे उसका सब कंट्रैक्टर अलग ही होता है स्टील बांधने वाला। कोई कोई ठेकेदार है जो सब कुछ इंक्लूड करता है, जब तक स्लैब कास्टिंग न हो जाए, पोरिंग न हो जाए, कंक्रीट न हो जाए, तब तक के लिए वो साथ में रहता है। तो उसके बारे में हम बात नहीं बताएंगे जो स्टील बांधते हैं, सिर्फ हम सेटरिंग की बात करेंगे कि सेटरिंग पर स्क्वायर फीट में कितना पैसा लेता है। सामने बात आ गई है, देख रहे हैं कि स्लैब पर काम हो रहा है, वर्कर सब काम करते हैं। ये 56 बाई 40 का ये स्लैब है, मतलब पूरा इसका कॉन्ट्रैक्ट में है। इसका रेट बल्ला देंगे, वर्कर देंगे और बम्बू देंगे, प्लाईवुड देंगे, जो भी कट पीस प्लाईवुड होता है सब उनका नुकसान होता है। पर स्क्वायर फीट पर तीस रुपया स्क्वायर फीट करके ये पैसा लेते हैं, रेट लेते हैं, जो इंडियन कॉस्ट है, इंडियन भाड़ा है जो सेंटरिंग का, पर स्क्वायर फीट तीस रुपया करके लेते हैं। तो फ्रेंड, इसमें हम बात करेंगे कि इंक्लूड कंक्रीट और स्टील बाइंडिंग करके, पोरिंग करके, कास्टिंग करके, यानी कंक्रीट करके कितना रुपया ये लोग लेता है।
साथ ही साथ इसके बारे में भी हम सभी भाइयों को नॉलेज दे देते हैं कि इसका क्या रेट लगता है। तो ठेकेदार उसमें इंक्लूड करता है, जोड़ता है स्टील बांधने का, कंक्रीट करने का, जो भी लेबर कॉस्ट, जो भी लेबर चार्ज है, उनके मटेरियल का चार्ज है, उसको जोड़ करके फोर्टी फाइव रुपया स्क्वायर फीट ठेकेदार लेते हैं, जिसमें कंक्रीट उनका करना, क्यूरिंग उनका करना और सिर्फ इसमें मकान मालिक का जो खर्चा होगा वो मटेरियल कॉस्ट, सीमेंट, बालू, एग्रीगेट, पानी, मतलब कि जितना कंक्रीट करने में जो भी मटेरियल लगता है उसका कॉस्ट और मटेरियल मालिक को देना पड़ता है। और सिर्फ कंक्रीट के बाद जिस दिन डिसेटरिंग होगा स्लैब, उस दिन पर स्क्वायर फीट करके मेजरिंग करेंगे सब कंट्रैक्टर ठेकेदार और पैंतालीस रुपया स्क्वायर फीट ठेकेदार लेंगे। तो फ्रेंड 2023 में यही नया रेट है। इससे पहले चीप एंड बेस्ट पहले होता था, सस्ती सस्ती ज़माना था, लेकिन आजकल महंगाई के वजह से सीमेंट भी महंगा है, सैंड भी महंगा है, एग्रीगेट भी महंगा है। उस हिसाब से सब कुछ जोड़ करके ठेकेदार अपना पैसा लेता है। तो फ्रेंड, इस वीडियो में इतना ही जानकारी हम देते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, तब आपको इस चैनल पर और भी बहुत सब वीडियो बने हुए हैं जो कंस्ट्रक्शन लाइन से जुड़ी हुई है। अगर आप देखना चाहते हैं तो चैनल पर जाइए और कंस्ट्रक्शन लाइन में कौन सा काम किस तरह से होता है, कॉलम का, स्लैब का, राफ्ट फाउंडेशन का, वाटर प्रूफिंग का, रिटेनिंग वॉल का, बहुत सब वीडियो बने हुए हैं, स्विमिंग पूल का। तो आप देख सकते हैं कि इस चैनल पर कौन-कौन सा वीडियो किस तरह से बना हुआ है और किस तरह से काम हुआ है। जो कुछ भी है, फेक टेक नहीं है, रियल टाइप का वीडियो है जो कंस्ट्रक्शन लाइन से जुड़ा हुआ है।
और इस वीडियो में इससे ज़्यादा और क्या जानकारी देंगे, जो कुछ भी आपके सामने है, देख रहे हैं कि स्लैब का सेंटरिंग ठेकेदार कैसे करवाते हैं और कौन-कौन सा मटेरियल इसमें लगा हुआ है। यहाँ तक कि लेवल जो स्लैब का होता है वो भी ठेकेदार का जिम्मे है। थोड़ा सा भी five centi, three centi, two M M, three M M up down slab नहीं होना है। इसको डायरेक्टली प्लाई खोल करके छोटा मोटा जॉइंट रिपेयरिंग जो भी होता है उसको ग्राइंडिंग करके और सीधा आप प्राइमर मार करके सीलिंग को पेंट करवा सकते हैं। इसमें और कोई प्लास्टरिंग का कुछ भी झंझट नहीं है, बशर्ते कि स्लैब प्रॉपर लेवल होना चाहिए। इसका भी ध्यान मालिक को रखना है कि हमारा काम कैसे हो रहा है, जो पैसा हम दे रहे हैं वो परफेक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। हो सकता है कि कुछ सपोर्ट अच्छा न लगने की वजह से स्लैब फेल डाउन भी हो सकता है, तो इसको भी सब चेक करके और कास्टिंग करने के लिए मालिक जो है ऑर्डर करता है कि ठीक है हमारा काम प्रॉपर है, आप इसको कंक्रीट कर सकते हैं। तो थोड़ा बहुत रिस्क मालिक का भी होता है, लेकिन 95% रिस्क सेंटरिंग का सब कॉन्ट्रैक्टर के ऊपर ही होता है। उसमें कुछ भी डैमेज हुआ, फेल डाउन हुआ, उसका सारा कॉस्ट मालिक सब कॉन्ट्रैक्टर से यानी ठेकेदार से लेगा कि हमारा मटेरियल इतना पैसा नुकसान हुआ, इसका पेनाल्टी या जो भी फाइन है वो आपको पेड करना पड़ेगा। सब कुछ का एग्रीमेंट सेंटरिंग करने से पहले ठेकेदार से कराया जाता है प्रूफ के लिए कि by the way slab fell down हो या गिर जाए, कोई कोई अनबैलेंस हो जाए, तो उसका पूरा रिस्क ठेकेदार को होता है। तो फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगता है इसको लाइक कीजिए, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। वीडियो शुरू से आखिर तक देखने के लिए थैंक्स एंड टेक केयर।